मुसलमान rajasthan में साढ़े नौ प्रतिशत के आसपास आबादी, विधायकों की संख्या साढ़े चार प्रतिशत यानी कि सिर्फ नौ परसेंट विधायक हैं। तो क्या BJP जिन 40 सीटों पर मुसलमान निर्णायक हैं और छप्पन के आसपास सीटों पर चुनाव परिणाम प्रभावित करते हैं, उनको टिकट देगी? एक बड़ा मंथन शुरू हुआ है भारतीय जनता पार्टी में। पंद्रह सीटों पर भारतीय जनता पार्टी ने मुस्लिम प्रत्याशियों के लिए सर्वे करवाया है और यह माना जा रहा है कि इस बार rajasthan में बड़ी संख्या में, यानी कि पिछली बार महज एक टिकट दिया था टोंक से, वो भी अपने मूल क्षेत्र से डीडवाना से जहां Yunus Khan लड़ते हैं उनको टिकट दिया गया था Sachin Pilot के सामने। मुसलमान ये कहते रहे कि उन्हें हारने के लिए टिकट दिया गया है। तो क्या भारतीय जनता पार्टी इस बार बड़ी संख्या में, यानी कि एक से कई गुना ज़्यादा, पाँच से छः, आठ, दस या पंद्रह तक टिकट देने का विचार करेगी मुस्लिम समुदाय को? क्योंकि त्रिपुरा में BJP ने मुस्लिम समुदाय का एक प्रत्याशी उतारा और उसने करीब तीस हजार से भी अधिक बड़े मार्जिन से जीत हासिल की है। ऐसे में rajasthan में एक बड़ा सवाल उपजता है, क्योंकि 2013 में दो ही विधायक मुसलमान बन पाए थे मुस्लिम समुदाय से, दोनों ही भारतीय जनता पार्टी के टिकट पे बने थे। एक हबीबुर रहमान अशरफी थे नागौर से, जो कि कांग्रेस में चले गए और वो कांग्रेस से ही आए थे, और दूसरे Yunus Khan थे। और उससे पहले सर्वाधिक तेरह मुस्लिम विधायक उन्नीस सौ अंठानवे में रहे थे। फिलहाल rajasthan में जो मुस्लिम नेता हैं उनमें पश्चिमी rajasthan से आने वाले साले मोहम्मद वक्फ बोर्डों अल्पसंख्यक कल्याण के मंत्री हैं, जाहिदा पाठ्य पुस्तक मंडलों वाले विभाग में हैं, जिसको लेके शिव के विधायक अमीन खान कह भी रहे हैं कि जनता से जुड़े हुए डिपार्टमेंट मुसलमानों को नहीं दिए जाते। तो मुस्लिम क्या अलग सोच रहे हैं? क्योंकि ए I am I am यानी कि ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुसलमीन, जो कि असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी है, वो भी अब धीरे धीरे अपना स्प्रेड पांव पसार रही हैं। ऐसे में इस चुनाव में अगर मुसलमानों को BJP टिकट देती है तो क्या मुसलमान सीधे तौर पर BJP के साथ आएंगे? क्योंकि खाई थोड़ी सी चौड़ी हुई है कई तरह के प्रकरणों के बाद में, नासिर जुनेद वाला देख लो या उदयपुर वाले प्रकरण के बाद में। उदयपुर वाले प्रकरण का उल्लेख अमित शाह जो कि गृह मंत्री हैं, देश के प्रधानमंत्री और तमाम नेता करते रहे हैं। ऐसे में एक बड़ा सवाल उपजता है कि क्या BJP अपनी लाइन को छोड़ के इतर जाएगी, और इतर जाएगी तो क्या पाएगी? क्या जिन सीटों पे वो प्रत्याशी उतारेगी वहां से जीत मिलेगी? ये तमाम तरीके के सवाल भारतीय जनता पार्टी के सामने खड़े होंगे। ये बात सही है कि rajasthan में एक बड़ी आबादी होने के बावजूद मुसलमानों को उचित प्रतिनिधित्व न तो कांग्रेस में मिला, BJP में भी नहीं मिला। अमीन खान जिनका मैं उल्लेख कर चुका, वो कहते रहे हैं कि Yunus Khan को जरूर वसुंधरा राजे के टाइम में ऐसी कैबिनेट विभाग दिए गए, कैबिनेट मंत्री के नाते ऐसे विभाग दिए गए थे जिनका जनता से सरोकार था। मतलब सार्वजनिक निर्माण विभाग जैसे महकमे मिले थे। तो मुस्लिम को पब्लिक से अटैचमेंट नहीं रखते हुए विभाग दिए जाते हैं। हालांकि अशोक गहलोत की पिछली सरकार के वक्त का आपको एक अगर सिनेरियो दिखाएं तो दुर्रू मियाँ इमामुद्दीन खान जो है लोहारू के नवाब हैं, तिजारा से लड़ते रहे हैं, इस बार चुनाव नहीं जीत पाए। बड़ी वजह है कि दुर्रू मियाँ जो है उनको जब भंवरी वाला कांड हुआ था तो ऐसे र्यूमर्स दिल्ली की जर्नलिज्म में और यहाँ के वरिष्ठ पत्रकारों में चलते हैं कि दुर्रू मियाँ को इशारा था कि उन्हें मुख्यमंत्री बनाया जा सकता है। लॉबिंग शुरू हो गई थी, लेकिन उससे पहले जब महिपाल मदेरना की गिरफ्तारी वाला केस आपको याद होगा, जब भंवरी देवी वाला कांड हुआ था, तो एक लंबे अरसे बाद यानी कि करीब 40 साल बाद rajasthan को एक और मुस्लिम मुख्यमंत्री मिलता है। इससे पहले अशोक गहलोत जो कि राजनीति के जादूगर हैं, उन्होंने कैबिनेट बुलाई, सभी के इस्तीफे ले लिए और रीशफल कर दी। दुर्रू मियां जो कि कैबिनेट के मिनिस्टर थे, उनके पास चिकित्सा एवं स्वास्थ्य जैसा बड़ा महकमा था, कद थोड़ा कम कर दिया गया। तो अशोक गहलोत की जादूगरी फिर से भारी पड़ी और मुस्लिम मुख्यमंत्री rajasthan को नहीं मिल पाया। इस तरह की बातें हैं, कितनी सच हैं, क्योंकि ऐसी बातों की अक्सर राजनीतिक दल या राजनेता पुष्टि नहीं करते, लेकिन मीडिया के महकमों में ये चर्चा बदस्तूर जारी है। तो हम बात कर रहे थे क्या BJP वाकई में मुसलमानों को एक बड़े पैमाने पे इस बार टिकट देगी, क्योंकि rajasthan में आबादी बहुत बड़ी है, जहां आधा प्रतिशत चुनाव, आधा प्रतिशत वोट जो है वो सरकार बदल गया पिछली बार, तो 9% से अधिक वोट रखते हैं मुसलमान। ऐसे में उनको BJP कितने टिकट देगी, यह देखने वाली बात होगी। सवाईमाधोपुर, जयपुर, सीकर, नागौर, झुंझुनूं, चूरू, पाली, बाड़मेर, जैसलमेर, जोधपुर जिलों में और बीकानेर में भी मुस्लिम संख्या बहुत अच्छी है। 40 के आसपास सीटें ऐसी हैं जहां पे मुसलमान निर्णायक हैं। कई सीटों पर तो 30 से 35% तक वोट हैं। तो इन वोट्स को BJP कैसे भुना सकती है? कट्टर हिंदुत्व की छवि, आरएसएस और तमाम चीजें हैं। क्या युवा BJP की ओर जा सकते हैं अगर BJP? लेकिन BJP इसको लेके सर्वे और कुछ समीकरणों को साधने में जुटी हैं। और जो मेवात का इलाका है, जो कयाम खानी मुसलमान हैं यहाँ के, या सिंधी मुसलमान हैं बड़े पैमाने पे जोधपुर संभाग में, उनको किस तरीके से BJP एक बड़े टारगेट पे लेके या बड़े सहयोग के रूप में साथ लेते हुए क्या और क्या मुसलमान BJP की ओर जाएगा? हाथ दोनों तरफ से बढ़ेगा तभी चीजें होंगी। लेकिन यह यह जो कोशिश है, ये जो प्रैक्टिस है, ये कांग्रेस के लिए मुश्किल कर सकती है कि उसे अपनी रणनीति पे सोचना पड़ सकता है अलग तरीके से, अलहदा तरीके से। हालांकि कांग्रेस ही के बड़े नेता कहते रहे हैं कि अमीन खान का मैं जिक्र कर चुका कि मुसलमानों को प्रभावी प्रतिनिधित्व नहीं मिलता। आपको बता दें तिहत्तर चौहत्तर साल की जो कॉन्स्टिट्यूशनल politics हैं उसमें सैंतीस साल ऐसे रहे हैं कि मुसलमान कोई भी rajasthan की कैबिनेट में नहीं रहा, कोई भी मुसलमान जो विधायक है सैंतीस साल तक, एक बड़ा अंतर है, कैबिनेट मिनिस्टर नहीं रहे।
ऐसे में प्रतिनिधित्व इस कौम को कांग्रेस में भी कोई प्रभावी नहीं मिल पाया। आरपीएससी में तीन मेंबर रहे हैं अभी तक, कोई भी मुस्लिम डीजीपी नहीं बन पाया rajasthan का। मुख्य सचिव जरूर सलाहुद्दीन अहमद कुछ समय के लिए रहे हैं, राज्यपाल जरूर कुछ समय के लिए दो मतलब बहुत कम समय के लिए रहे हैं। उसके अलावा जो बरकतुल्लाह खान थे वो जरूर rajasthan के मुख्यमंत्री रहे। लेकिन आप स्टेट फाइनेंस कमीशन देख लो, आप ह्यूमन राइट कमीशन देख लो, आप तमाम तरह की जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज हैं उसमें मुस्लिमों को ज़्यादा प्रतिनिधित्व नहीं मिलता। यहाँ तक कि पूरे rajasthan के पिछले पचहत्तर तिहत्तर साल के इतिहास में एकमात्र सांसद झुंझुनूं से मोहम्मद अयूब खान बने थे, दो बार सांसद रहे। उसके अलावा 25 लोकसभा सीटों में कभी कोई मुसलमान लोकसभा का सांसद नहीं रहा है। राज्यसभा जरूर कुछ लोग भेजे गए हैं, जिनमें अश्क अली टांक भेजे गए और कई और भी नेता जरूर भेजे गए यहाँ से। लेकिन मुस्लिमों के साथ जो राजनीतिक विभेद हैं और उसके साथ ही प्रशासनिक सेवाओं में भी कोई ज़्यादा उपलब्धता नज़र नहीं आती, कांस्टेबलरी में नज़र नहीं आती, पीसीएस में नज़र नहीं आती, तो यह खाई कब पार्टी जाएगी एक बड़ा सवाल है। लेकिन BJP अगर ऐसा कर रही है तो निश्चित तौर पे एक अच्छा कदम इस कम्युनिटी की ओर बढ़ रहा है, जिसे राजनीतिक और प्रशासनिक दृष्टि से पीछे रखा गया है। तो rajasthan की राजनीति और उससे जुड़े हालातों पे लगातार अपडेट के लिए आप सब्सक्राइब जरूर करें thinq 360 को।